नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज जो ट्यूटोरियल देने के लिए जा रहा है हम बहुत ही एक्साइटेड है, मतलब आप लोगों को कैसे हम समझाएं, जैसे कि इस टाइप का क्या प्लगइन होता है जिसका इतना Quality काम काम में लगता है। तो आज एक प्लगइन के बारे में हम लोग बोलेंगे, जैसे कि जिसको हम लोग मतलब लगभग ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट स्टूडियो में लगता है, जिसको हम लोग करते हैं जैसे कि नॉइज़ रिमूव, नॉइज़ को रिमूव करना चाहते हैं। तो हम लोग करते क्या है, बेसिकली जो वोकल हम लोग टेक लेता है तो उसका बहुत सारा नॉइज़ हो जाता है, छोटा मोटा नॉइज़ होता है, वो माइनस फोर्टी के नीचे में ही होता है। जैसे कि इस जगह पर हम लोग दिखा रहा है, इस जगह पर जो नॉइज़ है ये माइनस फोर्टी के नीचे में ही होगा। तो हम लोग क्या करते हैं, इसके ई बटन को क्लिक कर, क्लिक करके इसमें चैनल स्ट्रिप में जाके गेट को ऑन कर देता है और इसको हम लोग कमांड दे देते हैं, जैसे कि माइनस फोर्टी का नीचे में जितना सारा साउंड्स है उसको अलाउ मत करो। माइनस फोर्टी के ऊपर जब चला जाएगा ऑटोमेटिकली ये ऑन हो जाएगा, नॉइज़ गेट ऑन हो जाएगा और वो उसको अलाउ नहीं करेगा, मतलब उसको घुसने नहीं देगा। तो नॉइज़ रिमूव किस लिए करते हैं, पहले तो ये बात जानना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम लोग इसको नहीं करेंगे, नॉइज़ रिमूव अगर नहीं करेंगे तो क्या होगा, इसका बाद हम लोग क्या करेंगे, equalizer डालेंगे। तो equalizer जब हम लोग डालेंगे, जो नॉइज़ हम लोगों का माइक्रोफोन से नहीं तो रूम का एकॉस्टिक्स के हिसाब से ठीक से एकॉस्टिक था नहीं, नहीं तो आदर्श कोई साउंड्स आया है, आदर्श कोई एसी एयर कंडीशनर का कुछ साउंड्स आया है, मतलब इस टाइप का बहुत सारा साउंड्स आ जाता है। अगर हम लोग नहीं करेंगे, उसका ऊपर अगर हम लोग EQ करेंगे क्या होगा, वो और भी बोल्ड हो जाएगा, मतलब और भी बढ़िया तरीका से नॉइज़ करना चालू कर देगा। ये है। तो इसीलिए हम लोग पहले नॉइज़ गेट कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग अगर ट्यूनिंग करना चाहिए चाहते हैं तो ट्यूनिंग भी हम लोग कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग EQ डालते हैं। मतलब जो प्रोसेस हम लोग करेंगे उससे पहले जो मेन रॉ डेटा है, रॉ डेटा के ऊपर पहले हम लोग नॉइज़ गेट करेंगे, उसके बाद इक्वलाइजिंग, उसके बाद ट्यूनिंग करेंगे, फिर हम लोग EQ लगाएंगे, कंप्रेसर लगाएंगे, तो ऐसा ऐसा करके जाएंगे। तो फर्स्ट पार्ट जो है नॉइज़ गेट का, तो नॉइज़ गेट का फर्स्ट पार्ट में हम एक प्लगइन के बारे में आप लोगों को बोलना चाहते हैं, जे जो प्लगइन नया, एकदम नया निकला, निकला है, तो ये इतना अच्छा प्लगइन है, तो हम दिखाते हैं। जैसे कि इसको हम लोग बोलते हैं Clarity V X, C L A R I T Y, Clarity V X. इसका ये एक प्लगइन है, ऐसा प्लगइन है जो प्लगइन में आपका जो नॉइज़ है पूरा ऑलमोस्ट पूरा चला ही जाएगा। मतलब अगर कोई फैन का भी आवाज़ होगा, अगर कोई एसी का भी आवाज़ होगा, अगर कोई मतलब जिसका घर पे उतना अच्छा एकॉस्टिक्स नहीं है मगर वो लोग चा, चाहते हैं छोटा छोटा मोटा स्टूडियो बना के काम करना चाहते हैं, तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक प्लगइन है। मतलब ये प्लगइन के एक ही बटन है, एक ही बटन है और दो बैंड है। तो ये दो बोर्ड है, एक्चुअली बैंड नहीं है, दो बोर्ड है। तो ये पर्टिकुलरली इसका एक मेन पोजीशन, मतलब ये फुल नॉइस रिमूवर और ये नॉइस को अलाउ करना करना। मेन चीज़ हम एक बार बोल देते हैं, क्योंकि ये प्लगइन जब काम करता है, मतलब मान लो हम लोग पूरा हंड्रेड परसेंट नॉइस को रिमूव करने के लिए चाह रहा है और इसको हंड्रेड परसेंट कर दिया, इस टाइम में सीपीयू यूजेस इतना ज़्यादा होता है, मतलब आप लोगों का जो मशीन का यूजेस बहुत ही बढ़ जाता है। तो लगभग बहुत सारा मशीन में ये हैंग भी कर सकते हैं, क्योंकि क्या है, इसका कंजम्पशन बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि घर पे अगर एसी लगाओगे, एक एसी के जगह पर चार एसी लगा दोगे तो मीटर के ऊपर जो कंजम्पशन होता है तो प्रेशर ज़्यादा पड़ता है, इसीलिए लूप बनाना पड़ता है अलग अलग करके। तो ऐसा ही बात है, जिसका मशीन में हमारा मतलब सजेशन के हिसाब से मिनिमम आठ जी बी रैम तो होना ही चाहिए, नहीं तो क्या होगा, हैंग कर जाएगा, क्योंकि वो cubase 12 चला रहा है, उसके बाद क्लैरिटी चला रहा है, उसके बाद भी हम लोग तो कुछ इफेक्ट डालेंगे, हाँ, इस, इसको Clarity Vx का बाद भी हम लोग effects करेंगे। तो ये पहले हम लोग देख लेते हैं क्या हो रहा है बेसिकली। तो हम एक गाना चलाते हैं, तो ये गाना का जो नॉइज़ है, नॉर्मली ये गाना स्टूडियो में रिकॉर्ड हुआ है, एकॉस्टिक्स का साथ ही रिकॉर्ड हुआ है, फिर भी अगर हम लोग ज़ोर से सुनेंगे नहीं तो अगर हम लोग इसको थोड़ा सा इसको ऑफ करके अगर हम लोग इसको जैसे कि मैक्सिमाइज़र लगा के हम लोग अगर देखेंगे, अल्ट्रा मैक्सिमाइज़र अगर लगा के देखेंगे, हल्का सा जो जो जगह पर नॉइज़ है वो जगह अगर हम लोग देखेंगे, ये जगह थोड़ा सा, ये जगह को, ये जगह का जो नॉइज़ है इसको हम लोग देखेंगे तो हम लोगों को लगेगा हाँ कुछ नॉइज़ चल रहा है, मतलब मैक्सिमाइज़र दिया है इसलिए थोड़ा बढ़ गया है। तो ऐसा हम लोग चलाते हैं, हो रहा है, थोड़ा सा इसको कम कर देते हैं। देखिए ये इधर सिग्नल दिखा रहा है, इधर सिग्नल सॉरी इसमें फेडर में जाएंगे तो सिग्नल दिखा रहा है, मतलब नॉइज़ है इसमें, माइनस फोर्टी के ऊपर है नॉइज़ है। क्योंकि क्या है, हम लोग क्या किया है, नॉर्मली नॉइज़ गेट अगर हम लोग कर भी देंगे नॉइज़ गेट, इसको नॉइज़ गेट कर देता है, माइनस फोर्टी में ही कर देता है, ठीक है। फिर भी, फिर भी हम लोग अगर इसका ऊपर थोड़ा सा कंप्रेसर लगाएंगे, थोड़ा सा अलग अलग करके, जैसे कि एक ब्लैक बॉक्स लगाते हैं, तो इसको थोड़ा सा अगर जब डालेंगे, इसको अगर इनपुट को ऑन करेंगे, थोड़ा सा थोड़ा सा हल्का हल्का करके नॉइज़ लीक कर जाएगा, मतलब आ, आने लग जाएगा, आना चालू हो गया। नॉइज़ गेट किया है, फिर भी नॉइज़ आ रहा है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम एकदम पूरा दूर मतलब हट जाएगा पूरा। अगर Clarity Vx को अगर हम लोग ऑन करेंगे तो इसका कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा, पूरा चला जाएगा। तो हम लोग पहले पूरा गाना को सुन लेते हैं क्या हो रहा है। बेसिकली गाना का अंदर अंदर बहुत सारा जगह में है, तो इसको हम लोग इसको सिलेक्ट कर देते कर लेते हैं। सिलेक्ट करके पी प्रेस कर देते हैं, P for Poland, P for Patna, P press, मतलब कोई ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके अगर पी प्रेस करोगे तो ऑटोमेटिकली इधर उधर लोकेटर सिलेक्शन हो जाएगा। तो हम लोग चलाते हैं Clarity Vx को ऑन करके हम लोग चलाते हैं। चलिए
दो नैना और एक कहानी, थोड़ा सा बादल थोड़ा सा पानी और एक कहानी।
अभी बढ़ाते हैं। तो आप लोग जो देख रहे हो ना, जैसे कि ये जो एक डायमंड टाइप का जो हुआ है, मतलब पिंक कलर का जो डायमंड टाइप का है वो नॉइज़ है बेसिकली, वो नॉइज़ रिमूव किया है वोकल से। तो जितना बढ़ाओगे वो थोड़ा बढ़ते जाएगा, वो थोड़ा बढ़ते जाएगा, बोल्ड होते जाएगा, बोल्ड होते जाएगा। ये जो छोटा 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 जो दिखा रहा है सब नॉइज़ है। तो एकदम इसको ज़ीरो कर दोगे तो कोई नॉइज़ नहीं है, मतलब नॉइज़ रिडक्शन का काम वो कर नहीं रहा है। इसको थोड़ा सा अगर बढ़ाओगे तो जितना जितना बढ़ाओगे, ये अभी फेडेड है, मतलब उतना ज़्यादा नॉइज़ रिडक्शन नहीं कर रहा है। अभी थोड़ा कलर आएगा इसके अंदर, थोड़ा कलर आ रहा है, कलर आ रहा है। अभी देखो कलर आने आने लग चालू हो गया, कलर कलर आना चालू हो गया। अभी फिर हम लोग बढ़ाएंगे तो डॉट्स भी आ जाएगा, छोटा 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 डॉट्स, देखिए डॉट्स आने लग गया। तो ये है फुल, मतलब इससे ज़्यादा नॉइज़ रिडक्शन हो ही नहीं सकता, मतलब गाना में इस और कोई नॉइज़ है ही नहीं।
दो नैना और एक कहानी, थोड़ा सा बादल थोड़ा सा पानी और एक कहानी।
अभी थोड़ा इसको तो हम लोग इसके ऊपर
दो नैना और एक कहानी,
पूरा क्लियर एकदम, को, कोई हम लोग EQ भी नहीं किया है।
दो नैना और एक कहानी, थोड़ा सा बादल थोड़ा सा पानी।
इसको ऑफ करते हैं, समझ पा रहा तो थोड़ा सा सिबलिंग are, मतलब इसका स्पेलिंग थोड़ा ज़्यादा हो जा रहा है, थोड़ा एयर ज़्यादा हो जा रहा है, थोड़ा एयर के हिसाब से कुछ नॉइस क्रिएट कर रहा है, थोड़ा सा माइक्रोफोन से रिटर्न कर रहा है, इस टाइप का कुछ हो रहा है। तो चलिए
और एक कहानी, दो नैना और एक कहानी।
ये विदाउट Clarity Vx
दो नैना और एक कहानी।
ये तो हो गया ओनली सिंगल वोकल में। अभी हम दिखा रहे हैं आप लोगों को मल्टी मल्टी ट्रैक, मतलब मिक्स हो गया, ये, गा, ये गाना ही मिक्स हो गया, ठीक है। ये गाना मिक्स हो जाने के बाद इसका ऊपर हम लोग क्लैरिटी वोकल वी एक्स लगा के इसको देखेंगे आ, इसमें क्या हो रहा है, मतलब साउंड्स। इसके बाद प्रो भी हम दिखाएंगे। इसका दो ऑप्शंस है एक्चुअली, दो दो प्लगइन अलग अलग है, Clarity Vx है और Clarity Vx प्रो भी है। तो प्रो का साथ वी एक्स का डिफरेंशिएशन भी हम करेंगे, बोलेंगे जो प्रो कितना अच्छा है और वी एक्स कितना अच्छा है। अभी देखिए गाना चल रहा है इसका साथ साथ, हाँ गाना चल रहा है, अभी इसको बढ़ा रहा है, ट्रैक चला जा रहा है,
दो नैना एक कहानी, थोड़ा सा बादल थोड़ा सा पानी और एक कहानी।
तो ये था नहीं, ऐसा हो गया, मतलब पूरा ट्रैक को रिमूव कर दिया।
दो नैना
मतलब आ, आ, क्या बोलते हैं, हम हम बिलीव ही नहीं कर पा रहा है। मल्टी ट्रैक से, मल्टी फ्रीक्वेंसी बैंड से ओनली वोकल को खींच कर निकल रहा है, मतलब उधर से उठा के ले आ रहा है। क्योंकि अब जब जब देखोगे कोई भी कोई भी गाना मिक्स ट्रैक में अगर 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 आप लोग जाओगे तो जैसे कि ये ये गाना चल रहा है, मिक्स ट्रैक का गाना चल रहा है, ये अलग अलग टाइप का फ्रीक्वेंसी चल रहा है, सब एक ही साथ चल रहा है। तो किसी का फ्रीक्वेंसी मीड का हाई, किसी का मिड हाई है, किसी का लो हाई है, किसी का आ, मतलब हाई फ्री ओनली हाई फ्रीक्वेंसी है, इस टाइप का फ्रीक्वेंसी चल रहा है। इसके अंदर इतना सारा फ्रीक्वेंसी, उससे अगर ये वाला वोकल है, ये वाला बोल्ड, ये ये वाला अगर वोकल है, ओनली इसको खींच के ले आ रहा है, मतलब इसको पूरा रिमूव भी, बाकी सब जितना सारा फ्रीक्वेंसी इसको हटा दे रहा है, इसको हटा के ये वाला ओनली वोकल को लेके आ रहा है। ये मतलब इमेजिन का बाहर है, इतना अच्छा प्लगइन इसका है। तो आप लोग अगर यूज़ करोगे तो आप लोगों को पता लगेगा, जैसे कि हाँ, इतना करना नहीं पड़ता है, छोटा मोटा कर देने से हो जाता है। और प्रो का तो जवाब ही नहीं है, प्रो का ऊपर वीडियो हम लगाएंगे, वीडियो देंगे, जितना जल्दी हो सके वीडियो देंगे। आ, और प्रो का ऊपर हम लोग दो टाइप का काम कर सकते हैं। प्रो का ऊपर मतलब हम लोग चाहे तो वोकल को रिमूव कर सकते हैं और चाहे तो हम लोग music को रिमूव कर सकते हैं। और उसमें उसमें कुछ पैरामीटर्स भी है, ऐसा टाइप का कुछ पैरामीटर्स है जो पैरामीटर्स हम लोगों को काम में लगेगा। इसमें भी कुछ पैरामीटर है, जैसे कि फुल रीसेट है, reduce light light constant noise, उसके बाद रिड्यूस कांस्टेंट नॉइस, उसके बाद बहुत सारा रिमूव कांस्टेंट नॉइस, मतलब रिमूव कर देना का भी है। जैसे कि ये हम रिमूव कर दिया है पूरा, इसमें जाओगे तो पूरा रिमूव ही हो जाएगा, उसके अंदर आएगा ही नहीं।
एक कहानी।
ओनली ओनली वोकल आ रहा है, मगर छोटा मोटा छोटा मोटा कुछ लीकेज हो रहा है, फिर भी अगर ठीक से हम लोग करेंगे, जैसे कि इसका low frequency, mid frequency, high frequency और मिड हाई फ्रीक्वेंसी, जो चार अलग अलग फ्रीक्वेंसी वो प्रो में हम दिखाएंगे, उसमें कैसे हम लोग उसका अंदर से भी डिफरेंशिएट करके हम लोग कैसे इसको बनाएंगे, अच्छा करेंगे। तो आ, ये प्लगइन के बारे में बहुत दिन से हम सोच रहा था, इसका ऊपर एक ट्यूटोरियल दे देंगे। तो ठीक है, आप लोग थोड़ा सा practice कर इसको लगा के देखिए कैसा हो रहा है। उसके बाद आ, हम दूसरा प्रो में आ रहा है, प्रो में आएंगे तो पहले ये देख एक बार देख लीजिए, जैसे कि Clarity Vx का Quality क्या है और इसमें क्या मज़ा आ, आ रहा है। तो thank you दोस्तों, thank you for watching this video. हमारा आ, कोई आ, मतलब हमारा कोई अलग से ये नहीं है, जैसे कि हमारा कोई वीडियो अमेज़न में हम आ, नहीं बिकता है, नहीं दे, नहीं देते हैं। जो नंबर आप लोगों को दिखा रहा है वो नंबर पे आप लोग अगर व्हाट्सअप करोगे तो किसी का अगर वीडियो बनाना है, किसी को अगर सीखना है तो हम डायरेक्टली उसका साथ बात कर लेंगे, मगर फ़ोन मत करो, वो नंबर पर व्हाट्सअप करो। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video, please subscribe my channel. और जो लोग नया हमारा वीडियो देख रहा है, मतलब नया नया आया है इस चैनल में, तो प्लीज़ उस, उसको रिक्वेस्ट है थोड़ा सा वीडियो को देखिए और थोड़ा सब्सक्राइब करके देखिए। आ, इसमें क्या होगा, आ, हमारा भी थोड़ा सुविधा होगा और लेटेस्ट वीडियो आपका पास चला जाएगा एकदम तुरंत।